नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम शुरू करने जा रहे हैं पर्यावरण की शिक्षण विधियों के महत्वपूर्ण प्रश्न। और दोस्तों कुल मिलाकर 400 है वो महत्वपूर्ण प्रश्न हम 10 क्लासों के द्वारा देखेंगे और जल्द ही आपको 10 की 10 क्लासें उपलब्ध करवा दी जाएगी। आज की जो क्लास रहेगी इसके अंदर हम भाग एक के अंदर एक से लेकर 40 तक के महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे और इनकी जो पीडीएफ है दोस्तों वो आपको Kuchaman Online Classes ऐप पर मिल जाएगी। वहां पर जाकर आप स्टोर से आप पीडीएफ है उसके द्वारा भी इन क्वेश्चनों को पढ़ सकते हैं दोस्तों। इसी के साथ जो भी साथी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं वो सभी के सभी साथी एप्लीकेशन पे फाइव स्टार रेटिंग जरूर दें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपका है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए निम्नलिखित में से किस आकलन सूचक का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। प्रश्न क्या पूछा है कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान जो विद्यार्थी है उसकी शैक्षिक उपलब्धियां हैं उनको आप देख रहे हैं, तो निम्न में से किस आकलन सूचक का आपको प्रयोग नहीं करना चाहिए। अवलोकन करना चाहिए, चर्चा करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए, जबकि उपचारात्मक शिक्षण उस समय नहीं करना चाहिए। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या है। देखिए ऑप्शन, विद्यार्थी में उपस्थिति के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना। जो विद्यालय है उसमें उपस्थिति के समय जो बालक होता है उसके हर एक पहलू का मूल्यांकन करना ही सतत और व्यापक मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, अच्छे प्रश्न पत्र की क्या विशेषता है? वैधता, विश्वसनीयता, एक व दो दोनों, या व्यापकता या विस्तृत। सही रहेगा आपका यहाँ पे वैधता और विश्वसनीयता। अच्छे प्रश्न पत्र की विशेषताएं होती है दोनों की दोनों, एक व दो दोनों ऑप्शन आपके सही रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कौन सी प्रक्षेपित सामग्री है? इनमें से प्रक्षेपित सामग्री कौन सी है? बुलेटिन बोर्ड, ओएचपी, प्रतिमान या फनेलन बोर्ड। प्रक्षेपित सामग्री है इनमें से ओएचपी। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। और जो साथी रीट की तैयारी कर रहे हैं 2016 के अंदर ये क्वेश्चन आ भी चुका है। नेक्स्ट में चलते हैं, छोटी कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाने का तरीका होना चाहिए। छोटी कक्षाओं के अंदर आप पर्यावरण अध्ययन है इस विषय के अंदर रुचि उत्पन्न करवाना चाहते हैं बच्चों की, तो पढ़ाने का तरीका मनोरंजन, मनोरंजक व खेल संबंधी होना चाहिए। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि कौन सी है? सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि, बात किसकी कर रहे हैं हम? पर्यावरण अध्ययन की, तो वो है आपकी विचार गोष्ठी। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। 2018 रीट के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट में चलते हैं, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानियां, कहानी कथन का प्रयोग करना कैसा रहता है? देखिए, बच्चों में विद्यमान भाषिक व सांस्कृतिक विविधता को ध्यान में रखना, उचित दिशा में बच्चों की ऊर्जा को संकेंद्रित करता है, पाठ को आनंददायक व रोचक बनाने में मदद करता है, स्थानीय व विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना की योग्यता का विकास करने में मदद करता है। दोस्तों क्यों ऑप्शन नंबर चार सही रहेगा। पूछा क्या था, कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविता या कहानियों का प्रयोग करना। यह है जो स्थानीय या विश्व स्तर पर जो संसार की प्रकृति है उसको खोजने और कल्पना की योग्यता को विकास करने में क्या करता है, मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्राथमिक स्तर पर शिक्षण में शिक्षण की खेल विधि आधारित है, किस पर है? शिक्षण विधि के सिद्धांत पर आधारित होती है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कहानियां और कविताओं का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। पर्यावरण अध्ययन में इनके उपयोग का मुख्य उद्देश्य क्या है दोस्तों? कक्षा की विविधता की पूर्ति, सीखने के लिए संदर्भगत वातावरण प्रदान करना, पाठों का आनंददायक बनाना, भाषिक कौशलों को बढ़ावा देना। सीखने के लिए संदर्भगत वातावरण प्रदान करना। ऑप्शन दो आपका सही रहेगा। सीटेट के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। पर्यावरण अध्ययन में चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से संकेतक संकेतकों का बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा हो सकता है? देखिए दोस्तों, अवलोकन और अभिलेखन, अभिव्यक्ति, विश्लेषण और प्रयोग करना। तो बच्चों के बच्चों में आकलन है वो चित्र पढ़ने से हो सकता है, अवलोकन और अभिलेखन का, अभिव्यक्ति का, विश्लेषण का, प्रयोग का नहीं होता है। ए बी सी सही रहेगा। तो कूट का अगर हम प्रयोग करते हैं तो तीन नंबर कूट आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पर्यावरण अध्ययन में शीर्षक भ्रमण का मूल उद्देश्य है। भ्रमण का मूल उद्देश्य क्या होता है? छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव लाना। अगर आप भ्रमण पे कहीं जाते हैं तो उस चीज़ का आप क्या लेकर आते हैं? प्रत्यक्ष अनुभव लेकर आते हैं। तो सही रहेगा छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव लेकर आना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक है, कौन सी है? सत्र मूल्यांकन, अर्धवार्षिक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन या इकाई मूल्यांकन। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक होती है निदानात्मक मूल्यांकन। नेक्स्ट में चलते हैं। प्राथमिक स्तर पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन को शामिल नहीं करता है। प्राथमिक स्तर पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन रिक्त स्थान को शामिल नहीं करता है। शिक्षार्थियों की ग्रेडिंग व रैंकिंग को। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। प्राथमिक स्तर पर बच्चे को आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है किसका प्रयोग करना? किसका दोस्तों? पोर्टफोलियो का प्रयोग करना। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए? देखिए, ये प्राकृतिक व समाज सांस्कृतिक परिवेश को एकीकृत तरीके से प्रस्तुत करती है, ये तो होनी चाहिए। ये शिक्षार्थियों की वैविध्यपूर्ण पृष्ठभूमि की जरूरतों को पूरा करती है, ये भी होनी चाहिए। ये वास्तविक कहानियों और घटनाओं को शामिल करती है, ये भी है। लेकिन दोस्तों ये देखिए, ये परिभाषाओं और अमूर्त उदाहरणों की व्याख्या करने पर ध्यान केंद्रित करती है। ये बात किसकी कर रहे हैं हम? प्राथमिक स्तर की कर रहे हैं, तो उस समय ऐसा नहीं होना चाहिए। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्रयोगात्मक कार्य के लाभ है। प्रयोगा, प्रयोगात्मक जो कार्य है इसके क्या लाभ है दोस्तों? इसमें बालक स्वयं करके सीखते हैं, सही बात है दोस्तों। बालक को क्रियात्मक और व्यवहारिक ज्ञान मिलता है, ये भी सही है। इससे अर्जित सैद्धांतिक ज्ञान स्थायी होता है, ये भी सही है। तो उक्त सभी चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। कक्षा में जाने से पूर्व अध्यापक को पूरी तैयारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि शिक्षक की प्रगति के लिए कोई अन्य बात इतनी बाधक नहीं है जितनी की योजना की अपूर्ण तैयारी। ये कथन है डेविस का, मॉरिसन का, बाइनिंग का या टीपी नन का। ये किसका कथन है? डेविस का कथन है। इंपॉर्टेंट कथन है, सीटेट और टेट एग्जामों में बहुत बार आ भी चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में आशुरचित उपकरणों का निर्माण कराया जाता है। इन उपकरणों का निर्माण बालक में निम्न में से किसका विकास करने के लिए किया जाता है? दैनिक समस्याओं के समाधान हेतु नहीं, सर्जनात्मक शक्ति के विकास हेतु इन उपकरणों का विकास किया जाता है बालकों के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं उन्नीस नंबर। जब कभी हम छात्रों के समक्ष बहुत से तथ्य, उदाहरण या वस्तुएं प्रस्तुत करते हैं और फिर उनके अपने स्वयं निष्कर्ष निकलवाने का प्रयास करते हैं, तब हम शिक्षक की किस विधि का प्रयोग करते हैं? खोज विधि, योजना विधि, आगमन विधि या संश्लेषण विधि? आगमन विधि का दोस्तों तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है? प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन है, इसका उद्देश्य कौन सा नहीं है दोस्तों? देखिए, जीवन और पर्यावरण से सरोकार रखने वाले मूल्यों को आत्मसात करना, ये तो है दोस्तों। प्राकृतिक व सामाजिक वातावरण के बारे में उत्सुकता जगाना, ये भी है। बच्चों में संज्ञानात्मक कौशल का विकास करना, ये भी है। बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली व परिभाषाओं का बोझ डालना, ये नहीं है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण का उद्देश्य नहीं है चार नंबर वाला। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। सतत मूल्यांकन की विधा है। सतत मूल्यांकन की विधा कौन सी है? आधुनिक एवं नवीन मूल्यांकन विधि, पारंपरिक मूल्यांकन विधि नहीं है, मूल्यांकन की वस्तुनिष्ठ विधि यह भी है। तो एक और तीन, चार नंबर ऑप्शन देखिए, एक व दो, एक व तीन दोनों सही है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। दृश्य सर्वे साधनों द्वारा सामाजिक अध्ययन में किस प्रकार के अनुभव प्राप्त किए जाते हैं?
प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार के अध्ययन है जो दृश्य श्रव्य साधनों के द्वारा, चाहे पर्यावरण हो चाहे सामाजिक अध्ययन हो या कोई सा भी विषय हो, उनके अंदर अनुभव प्राप्त किए जाते हैं। एक व दो दोनों सही रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शिक्षण सहायक सामग्री द्वारा पिछड़े हुए बालक की सहायता कैसे की जा सकती है? कैसे की जा सकती है दोस्तों? उसे दृश्य साधनों द्वारा ज्ञान करवाया जा सकता है, उस सर्वे साधनों द्वारा ज्ञान करवाया जा सकता है, उसे दृश्य सर्वे साधनों द्वारा ज्ञान करवाया जा सकता है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, प्रक्षेपण के आधार पर, प्रक्षेपण के आधार पर अप्रक्षेपित सामग्री नहीं है। Chart, peg, flannel board, radio या स्लाइड। स्लाइड है दोस्तों जो आधार पर अप्रक्षेपित सामग्री नहीं है। नेक्स्ट में चलते हैं। चौक बोर्ड का प्रयोग किया जाता है। चौक बोर्ड का जो प्रयोग है वो किस लिए किया जाता है? नए तथ्यों, नियमों को प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है मित्रों, सही बात है, किया जाता है। छात्रों को प्रदर्शन और अभ्यास कराने की सुविधा के लिए भी किया जाता है। रेखा चित्र, मानचित्र या रेखांकन द्वारा किसी तथ्य को समझने के लिए भी किया जाता है। तो सही रहेगा चार नंबर ऑप्शन, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। फनेल पलट बना होता है किसका? किसका बना होता है दोस्तों? ये प्लाईवुड का भी हो सकता है, मेसोनाइट का भी हो सकता है, लकड़ी का भी हो सकता है, उपयुक्त सभी का दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जब शिक्षक को वास्तविक पदार्थ या वस्तुएं उपलब्ध नहीं हो पाते हैं तो वह का प्रयोग करता है। किसका प्रयोग करता है? मॉडल का प्रयोग करता है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संपूर्ण पृथ्वी अथवा उसके किसी भाग के धरातल के आकार और स्थिति को किसी पैमाने या प्रक्षेप द्वारा प्रदर्शित करना मानचित्र कह करना मानचित्र कहलाता है। ये किसने कहा था दोस्तों? वेस्ले ने, वेबस्टर ने, शिक्षा आयोग ने या कोठारी आयोग ने? ये कहा था वेबस्टर ने दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वह माध्यम जिसके द्वारा किसी वस्तु के अंतर संबंध तथा संगठन, भावों, विचारों तथा विशेष स्थलों को दृश्यात्मक रूप में प्रदर्शित किया जा सके, क्या कहलाता है? वो चार्ट कहलाता है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो या तीन एग्जामों के अंदर लास्ट टाइम आ भी चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चित्रों के चयन का आधार होना चाहिए। चित्रगत वस्तुओं का आधार, चित्रगत वस्तुओं के रंग, यथार्थ वस्तुओं का प्रस्तुतिकरण करने वाला चित्र या उपरोक्त सभी। ये सभी के सभी है जो चित्रों के चयन के आधार होने चाहिए। उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। छात्रों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए शिक्षक क्या करें? छात्रों को अधिगम हेतु अगर आप अभिप्रेरित करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? विषय वस्तु को जीवन से संबंधित करें, सही है दोस्तों। दृश्य सर्वे सामग्री का प्रयोग करें, पुनर्बल देना, ये सभी छात्रों को अधिगम हेतु अगर आप अभिप्रेरित कर रहे हैं, आप शिक्षक हैं, तो ये तीनों के तीनों कार्य करें। उपरोक्त सभी कार्य, चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पर्यावरण संबंधी ज्ञान प्रदान करने हेतु सर्वोत्तम साधन है भाषण, सहायक सामग्री, सामुदायिक साधन या उक्त सभी। पर्यावरण संबंधी आप ज्ञान प्रदान करने का उपयुक्त अगर साधन समझते हैं, सर्वोत्तम साधन समझते हैं, तो वो है आपके सामुदायिक साधन। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वह प्रोजेक्टर जिसमें छात्रों से चक्षु संपर्क बना रहता है तथा जिसमें वस्तु की परछाई वक्ता के पीछे बनती है कहलाता है ओवरहेड प्रोजेक्टर। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री है जो प्रक्षेपित हो, अप्रक्षेपित हो, क्रिया आधारित प्रत्यक्ष अनुभव हो या उक्त में से कोई नहीं। सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री वह होती है जो क्रिया आधारित प्रत्यक्ष अनुभव करवाती हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सर्वे दृश्य का उपयोग निम्नलिखित में से किस आधार पर महत्वपूर्ण है दोस्तों? ज्ञानेंद्रियों का संबंधी ज्ञान से साक्षात्कार करवाना। सर्वे और दृश्य उनका उपयोग है जो ज्ञानेंद्रियों का संबंधी ज्ञान से साक्षात्कार के आधार पर क्या है, महत्वपूर्ण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। छात्रों में मानचित्र पढ़ने से जो व्यवहारगत परिवर्तन होता है वो निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से संबंधित होता है दोस्तों? ज्ञानोपयोग, कौशल, ज्ञानात्मक या अवबोध। चार नंबर, छात्रों में मानचित्र पढ़ने से जो व्यवहारगत परिवर्तन होता है वह अवबोध उद्देश्य से संबंधित होता है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पाठ्य पुस्तक के प्रस्तुतिकरण का स्तर होता है। पाठ्य पुस्तक है उसके प्रस्तुतिकरण का जो स्तर है वो कैसा होता है? स्मृति स्तर, बोध स्तर और चिंतन स्तर, तीनों प्रकार के होते हैं। उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। जिस सामग्री के द्वारा सुनकर देखकर ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है वो है दर्शे, सर्वे दर्शे या सर्वे या उक्त कोई नहीं। सुनकर और देखकर मतलब सुनाई भी दे, सर्वे दिखाई भी दे, दर्शे, तो सर्वे दर्शे सामग्री। नेक्स्ट में चलते हैं। अपेक्षित सामग्री है ओवरहेड प्रोजेक्टर यानी OHP, श्यामपट, मॉडल या दो और तीन। तो मित्रों यहाँ पे देखिए अपेक्षित सामग्री है श्यामपट और मॉडल, दो और तीन, चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। विज्ञान के पाठ्य पुस्तक में विषय वस्तु को विकसित करना चाहिए, तार्किक क्रम में, अभ्यास के क्रम में, समस्या क्रम में या उपरोक्त सभी में। तार्किक क्रम में, बात विज्ञान की पाठ्य पुस्तक की हो रही है तो तार्किक क्रम में। और चलते मित्रों आज की क्लास के अंतिम क्वेश्चन की ओर। विज्ञान की पाठ्य पुस्तक में विषय वस्तु का संगठन होना चाहिए, किस प्रकार? पाठ्यक्रम के अनुरूप, छात्रों की आवश्यकताओं व रुचियों के अनुरूप, अध्यापक की आवश्यकताओं के अनुरूप या उक्त कोई नहीं। पाठ्यक्रम के अनुरूप। विज्ञान की पाठ्यक्रम है, पाठ्य पुस्तक है, उसमें विषय वस्तु का जो संगठन है वो पाठ्यक्रम के अनुरूप होना चाहिए। मित्रों 400 प्रश्न है पर्यावरण अध्ययन के हम देख रहे हैं, उसमें आज हमने 40 प्रश्न देखे हैं और प्रतिदिन आज से आपको हर एक दिन एक वीडियो मिलेगा, तो एग्जाम से पहले आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे, 400 प्रश्न मिल जाएंगे दोस्तों। तो सभी साथी है जो वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।